नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं 303 कैप्सूल के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक Use के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए 303 कैप्सूल Use किया जाता है। जानेंगे उसके Dose के बारे में, उसके बेनिफिट्स वगैरह क्या है एंड वार्निंग्स के भी हम स्टडी करेंगे आज के लेक्चर के अंदर। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं कि न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स आपको प्रोवाइड करता है और स्पेशली पुरुषों के अंदर जो यौन कमजोरी है या फिर उनके अंदर दूसरे जो कुछ कॉम्प्लिकेशंस है जैसे कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन का प्रॉब्लम है कि जिसको हम ईडी की समस्या कहते हैं, या फिर जो शारीरिक कमजोरी होती है, तो सभी को ट्रीट करने के लिए यह मेडिकेशन जो है वो Use की जाती है। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं और जानते हैं कि उसके अंदर कंटेंट क्या है, कौन से इंग्रेडिएंट उसके अंदर प्रेजेंट है, उसके बेनिफिट्स वगैरह आपको क्या मिलते हैं और कैसे ये मेडिकेशन अपना काम करती है। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि दीनदयाल 303 कैप्सूल जो है वो स्पेशली न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के कैटेगरी में हम उसको इंक्लूड कर सकते हैं कि जो हेल्थ के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो पुरुषों के अंदर जो यौन कमजोरी होती है या फिर जो अलग अलग सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होते हैं तो उसके इलाज में ये मेडिकेशन जो है वो Use की जाती है। और ये एक आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है कि जिसके साइड इफेक्ट्स जो है वो आपकी बॉडी पे नहीं होते हैं। तो ये स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करता है, स्टेमिना भी प्रोवाइड करता है और इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसे प्रॉब्लम को भी ट्रीट करने में काफ़ी मदद करता है। तो उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो दीनदयाल औषधि उसके मैन्युफैक्चर है कि जो 1927 में एस्टाब्लिश हुई थी। और इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊँ तो ये एक ISO and GMP and AYUSH premium certified company है कि जो बहुत सारे आयुर्वेदिक मेडिसिन्स और हेल्थ सप्लीमेंट्स को जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं। और उसका हेडक्वार्टर्स की हम बात करें तो ग्वालियर में है, मध्य प्रदेश के अंदर, इंडिया में। तो जानते हैं अब ये कैप्सूल के बारे में डिटेल में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दीनदयाल औषधि की जो 1927 के अंदर एस्टाब्लिश हुआ था और ये उसका जो लोकेशन है वो ग्वालियर के अंदर है कि यहाँ पे आप उसकी डिटेल जो है वो देख सकते हैं। तो उसके की इंग्रेडिएंट्स हम देखें तो सबसे पहले अश्वगंधा उसके अंदर प्रेजेंट है कि जिसको हम विधानिया सोमनीफेरा भी कहते हैं। सेकंड हम देखें तो उसके अंदर सतावरी प्रेजेंट है कि जिसको एस्पारेजस रेसमोसस कहा जाता है, उसका जो बायोलॉजिकल सोर्स है। फिर हरिता की उसके अंदर प्रेजेंट है कि जिसको टर्मिनेलिया चेबुला कहा जाता है। अमला की मतलब कि आंवला एम्ब्लिका ऑफिसिनालिस प्रेजेंट है। फिर ब्राह्मी बकोपा मुनियरी उसके अंदर प्रेजेंट है। फिर गिलोय सत्व उसके अंदर प्रेजेंट है कि जो टाइनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया हम कहते हैं। और साथों साथ स्वर्ण एंड रजत भस्म भी उसके अंदर प्रेजेंट है। तो ये इसके अलावा भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स है कि जहाँ पे आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि बहुत सारे हर्बल इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर जो है वो प्रेजेंट है कि एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन उसको कहा जाता है कि बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स जो प्रेजेंट है कि जो बहुत सारे बेनिफिट्स आपको देते हैं। और उसके Use हम देखें तो सबसे पहले इरेक्टाइल डिसफंक्शन को ये मेडिकेशन ट्रीट करता है। जो ईडी की समस्या है उसके इलाज में ये काफ़ी हेल्पफुल साबित होता है। सेकंड, जो प्री मैच्योर इजैकुलेशन के समझो कि किसी को समस्या हो रही है तो उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन आपको हेल्प करती है। तीसरा, स्पर्म काउंट जो कि कम है तो उसको बढ़ाने में भी ये आपको मदद करती है। स्ट्रेंथ बढ़ाती है, पावर एनहांस करने में मदद करती है, स्टेमिना बढ़ाती है पुरुषों के अंदर, और ओवरऑल जो पुरुषों के अंदर समझो कि यौन कमजोरी है उसको पूरा करने में ये मेडिकेशन जो है वो हेल्प करती है। उसके कुछ दूसरे भी फायदे हैं, जैसे कि समय से पहले बुढ़ापे के लक्षण को ये मेडिकेशन जो है वो दूर करती है। सेकंड, शारीरिक कमजोरी आपके अंदर है तो उसको वो काफ़ी हद तक ठीक कर देती है। थकान रहता है आपको, चिंता रहती है, डिप्रेशन रहता है, समझो कि यौन समस्या आपको हो रही है और उसके कारण ये तीन सिम्टम्स जो है वो आपको डेवलप होते हैं कि उसके कारण आपको चिंता रहती है, आप डिप्रेशन जैसा फील करते हैं और थकावट महसूस होती है आपको। तो ये सभी प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने के लिए ये 303 कैप्सूल जो है वो आपको बेनिफिट्स देती है। फिर समझो कि आपके अंदर नींद की कमी है तो उसको भी पूरा करेगी ये मेडिकेशन। उसके अलावा हम देखें तो नर्वसनेस जैसी प्रॉब्लम, because जब किसी को सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होते हैं, यौन कमजोरी होते हैं, तो ये भी एक फील करते हैं वो लोग, नर्वसनेस जैसा फील करते हैं। तो ये मेडिकेशन लेने के बाद ये आपको बेनिफिट रहेगा। और समझो कि किसी को भूख नहीं लगती तो भूख बढ़ाने में ये मेडिकेशन जो है वो हेल्प करती है। तो उसके Dose के बारे में हमें आपको बता दूं कि उसका जो Dose रहता है वो एक कैप्सूल या फिर दो कैप्सूल आप ले सकते हैं रात को, और वो खासकर मिल्क के साथ लेना होता है, या फिर आपको जिस तरह से आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट आपको सजेस्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग टू आप ये मेडिकेशन जो है वो ले सकते हैं। बट ध्यान ये रखना है कि उसको हाई Dose में Use नहीं करना है और प्रॉपर उसके Dose के अकॉर्डिंग टू ये मेडिकेशन को जो है वो Use करनी है। आगे जानते हैं उसके वार्निंग्स के बारे में। तो सबसे पहले Warning ये है कि आपको सबसे पहले उसके लेबल अच्छे से पढ़ना है कि जैसे मैंने अभी आपको लेबलिंग डिटेल दिखाई थी तो लेबल आपको पढ़ना है और लेबल के अंदर उसके इंग्रेडिएंट्स देख लेना है, because आपको किसी भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी ना हो वो आपको देख लेना है, because herbal में भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स के लोगों को कई बार एलर्जी होती है। तो आप पहले एक बार वो इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट चेक कर लें कि आपको किसी इंग्रेडिएंट की उसमें से एलर्जी ना हो। सेकंड है कि हाई Dose में उसको आपको Use नहीं करना है। तीसरी Warning ये है कि आप उसको बच्चों में Use ना करें। चौथी कंडीशन, महिलाओं के लिए ये मेडिकेशन नहीं है तो कोई ऐसा ट्रायल नहीं करना चाहिए, महिलाओं में आप उसको Use ना करें और सिर्फ और सिर्फ पुरुषों में ही ये मेडिकेशन Use की जाती है। और अगर कोई किडनी का पेशेंट है तो उसको ये मेडिकेशन जो है वो नहीं दी जाती, मतलब कि किडनी फेलियर के पेशेंट है, किडनी उसकी ख़राब है, तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशन जो है वो नहीं दी जाती।
तो ऐसे ही सीख सकते हैं बहुत सारी बीमारियों के बारे में PHARMAROCKS के ऐप पर कि जो हमने आपके लिए मेडिसिन कोर्स बनाया है कि जिसके अंदर आप अलग अलग दवाइयों के बेसिक Use के बारे में सीखते हैं, उनके Dose के बारे में सीखते हैं, साइड इफेक्ट्स क्या होती है, Warning, कॉन्ट्राइंडिकेशन। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में सीखे। और ये कोर्स को आपको ज्वाइन करना है तो हमें WhatsApp कर सकते हैं 9016312020 पर, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.